Next question. Question says the spherical conductor of radius 10 centimeter has a charge of 3.2 into 10 to the power minus 7, uh, minus 7 coulomb distributed uniformly. What is the magnitude of electric field at a point 15 centimeter from center of sphere? Now, uh, और K की वैल्यू हमें दी हुई है। नाउ ये सवाल है, अगर चार ऑप्शन देखेंगे तो इस सवाल में बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया गया है। हालांकि, अ, अगर इसको हायर लेवल पे जाएंगे तो इसके जो अजम्पशन ले रहे हैं वो सही नहीं होंगे। तो ये आपका 10 सेंटीमीटर, अ, अ, 10 सेंटीमीटर radius का आपका सर्कल है और यहाँ से 15 सेंटीमीटर में, तो 10 सेंटीमीटर ये है और प्लस 5 करके इस जगह पे, इस पॉइंट पे आपको electric field, अ, electric field बतानी है ना, हाँ electric field बतानी है। सो यूजुअली कूलम लॉ में हम ये अजम्पशन लेते हैं कि सारा चार्ज आपका एक जगह पे स्टोर्ड है, आ, जो कि इस केस में नहीं होगा, लेकिन ये आपका नॉन यूनिफॉर्म, आ, डिस्ट्रीब्यूशन से कुछ नहीं करना है। यहाँ पे सिंपल सा आप इसको ये अज्यूम कर लेंगे सारा चार्ज एक जगह पे कंसंट्रेटेड है और इस जगह पे आपको ये आपका पी पॉइंट है, आ, यहाँ पे क्यू चार्ज है, 15 सेंटीमीटर की दूरी पे आपको electric field बतानी है। So electric field will be equal K Q by R square, ठीक है। सो मेरे ख्याल इससे डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। चार ऑप्शन देखेंगे तो टेन टू दी पावर पे खेल रहे हैं बस, और कोई कहानी नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, नहीं तो चार्ज यहाँ और यहाँ, यहाँ और यहाँ, यहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड है और डिस्टेंस उतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है। Alright, so let's solve this question. So ये बनेगा nine into ten to the power nine multiplied by Q, Q दिया हुआ अपने को 3.2 multiplied by ten to the power minus seven divided by radius दिया है 15 centimetre. So this will be 15 into ten to the power minus two का स्क्वायर। बस इसको सॉल्व करना है, थोड़ी सी मेहनत हो सकता है इसे सॉल्व करने में लग जाए। ऑलराइट, uh, इसको जब सॉल्व करेंगे सो ई की जो वैल्यू है वो आ जाएगी 1.28 into ten to the power five, uh, newton per coulomb. So that would be our final answer.